आज से 200 साल पहले और 1857 से भी पहले उड़िसा में सुनाई पड़ा था विद्रोह का सुर्ख, वीरों की ललकार और ख्रांते की पहली पुकार जाए इक बचलाँ, जाए इक बचलाँ उड़िसा के तटवर्थी क्षेत्र में बसा है खुर्धा नगर, जहांके वीर पाईप का युद्धाओं की पराक्रम के हिस्से सुनने, समुद्र की लहरे में लौट लौट कराती है सन 1804 अंग्रेजों से युद्ध के बाद, खुर्धा के राजा मुकुंद देव को बंदी बनाया जा चुका था उनके दीवान और मंत्री जोई राजगुरू ने युद्ध का पूरा जिम्मा अपने सर लिया मुकद्धमा चला और 1806 में अंग्रेजों ने बड़ी नर्मम्ता से उनका बद कर दिया खुर्धा अब इस्ट इंडिया कंपनी के अधीन था आए दिन नाय खानून बनने लगे, लोगों से उनकी जमीन जायदा चीन ली गई देश को ऐसा ग्राण लगा कि हर ओर अंधकार चा गया बतब सन 1817 में निराशा के काले बादलों को चीर कर निकली आशा की एक किरण बाइक का सरदार बक्सी जगबंद्यों जस भूमी पर जई राजबूरू का फूम गिरा था उसी के मिट्टी को माथ्य पर लगा बक्सी जगबंद्यों ने पाइक का विद्रोह का शंक बजाया राजा नहीं तो क्या हुआ बेश का हर्मापिक बेश का रख्षट है बक्सी जगबंद्यों ने आवास दी तो नायगड़, दासपल्ला, बौत, राणपुर और शेरगड़ के पाइक का युद्धाओं ने अपनी तलबारें तांग ली गुमसुर के कॉंध जनजाति के लोगों ने कंधे से कंधा मिलाया खली कोटे के आम जन ने भी हात्यार था रहे, वियासतों के सरदार और जमिनदार साथ आये और देखते ही देखते, जनता की ऐसी सेना खड़ी हो गई, जसकी हुमकार सुन अंग्रेजों का खरदार भाय से काम होगा बक्सी जगबंधू के कुशल निप्रतों में पाइक का विद्रोह वो दावानल बन गया, जसमें अंग्रेजों का वर्चस वो भसम होने लगा जंगलों में छुपे बाइक का युद्धा, घात लगा कर हमला करते, और कमपनी के दफ्तरों, गोदामों और खजानों को तहस नहस कर दे मीर हैतर अली, दीनबंधू सामंत राय महापात्र, दामो सुबुध्धी मौंगो राज, सामंत माधव चंद्र रावतराय, पिंड की बाहु बढ़ेंद्रों, और पूर्तिवास पाठ्चानी जैसे रावापात्रों को साथ लेकर, सरदार बहसी संघश करते रहे सबका लक्ष एक था, मात्र रूंगी की आजादी पर जिस दिगज को दस साल लंबा संग्राम नहीं हरा पाया, उसे एक विश्वास खाट ने हरा दिया अंग्रेजों ने सरदार बक्सी के परिवार को नजर बंद किया और चाल चलकर उडिसा के शेर को खैद कर लिया कटक जेल में देश के आजादी का सपना देखते हुए, इस महानायक में आखरी सांस ले पर जेसाग को ये हवा दे गए, उस से हजारों मशालें रोशन हुई वीर सुरेंडरसाई एक ऐसी ही मशाल थे कहने को ये विद्रोह केवल दस साल ही चला, पर वीर सुरेंडरसाई ने इसे कभी मरने ही नहीं दिया 1864 में गिरफतार होने तक वे अपने साथियों के साथ लगातार स्वतंतरता के महायग में आपती देते रहे और दुनिया को बताते रहे कि जिन नागरिकों में राष्ट्र संबान का बोद है वे सदा ही आजाद रहते हैं और देश हित में नई ग्रांतियान लाते रहते हैं आज एक रतक के देश फ्रदय में गर्व और सम्मान लिये अपने महान शहीदों को नमन करता है पाइक कसरदार बकसी जगबंधू की जये पाइक विद्रोह के वीरों की जये ओडिसा के सच्छे सपूतों की युग युगांतर तक जये जये जगनात कि अनलड और सम्मान लिये जये जड़ाश एक विद्रोह के वीरों